Hi, good morning guys. Welcome to Pandu English Academy. I am Bhagirath Godara with new video. आज हम क्लास टेंथ के सिक्स्थ लेसन का सिक्स्थ वीडियो पढ़ेंगे। इसके अंदर हम क्लास टेंथ के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर पर डिस्कस करेंगे। मैंने आपको पहले ही बताया था कि क्लास टेंथ के Golden Rays नाम की बुक से थ्री मार्क्स का थ्री मार्क्स के टू क्वेश्चन आएँगे, थ्री थ्री मार्क्स के। वन क्वेश्चन आएगा लेसन फर्स्ट से, जो कि how the earth saved, how a book saved the earth नाम से जो फर्स्ट लेसन एक ड्रामा है उससे है। और वन मोर क्वेश्चन जो आएगा वो बाकी लेसनों से आएगा। That may be about thirty to forty word, so long type answer. So we have discussed short answer earlierly, so today we discuss about long answers. So आगे बढ़ने से पहले मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स से फॉलो करवाएँ। यस, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which are the important issues that have hampered our glory. हमें ये बताना है कि ऐसे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिन्होंने हमारी ग्लोरी को हैम्पर्ड कर दिया है, हमारी, हमारी प्रसिद्धि को रोक दिया है। तो हमने लेसन में डिस्कस किया था, the issues that have hampered our glory are very very small but important ones. उतने बताया था कि हम, हम, हमारे जो इश्यू जो हमें हैम्पर करते हैं, जो हम, हमें रोकते हैं, Word Power बनने से रोकते हैं, वो बहुत छोटे हैं, लेकिन छोटे हैं इसीलिए तो बात है ना, छोटे हैं लेकिन इम्पोर्टेंट बहुत है। ऑथर ने वो समझाया था कि हमने डैम बना लिए, nuclear thermal power, nuclear power plant बना लिए, एम्स खोल लिए, आई आई टीज खोल लिए, लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें जो हैं, कुछ बेसिक चीज़ें जो हैं वो हमारे पास अभी भी नहीं है। और उन बेसिक चीज़ों के नहीं होने की वजह से ही हम क्या करते हैं, दुनिया से पिछड़े हुए हैं। They are mostly related to our civic senses. जो चीज़ें छोटी हैं वो हमारे सिविक सेंस से संबंधित हैं एंड सोशल बिहेवियर से संबंधित हैं। Some of them are noise pollution है, ट्रैफिक सेंस है, एनक्रोचमेंट ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टी है, क्लीनिनेस है। ये कुछ इश्यूज है जो हमारी प्रोग्रेस को हैम्पर करते हैं। Author wants us to very good in these issues. Author चाहता है कि हम इन इश्यूज को प्रॉपरली फॉलो करें and to give them proper importance, और हम इनको प्रॉपर अटेंशन दें, तभी हम क्या कर पाएँगे, अच्छी तरह से प्रोग्रेस कर पाएँगे। I think ये आपको समझ में आया होगा। इसमें कुछ चीज़ें आप चाहो तो और ऐड कर सकते हो। ओके, सो आगे क्वेश्चन है, how does the, how does noise pollution affect our life. अब ये बताना है कि नॉइज पोल्यूशन हमारे जीवन, हमारे लाइफ को कितना प्रभावित करता है। सो हमने पढ़ा था noise pollution affects our life by many ways. Noise beyond a normal range, a normal range अगर नॉइज बाहर है, may damage our hearing organ, make us deaf. हमारे हियरिंग ऑर्गन को डैमेज कर सकता है और हमें बहरा बना सकता है। जैसे अगर जोर जोर से लाउड स्पीकर रोजाना बजने लगे हैं हमारे पड़ोस में तो हम बहरे हो सकते हैं क्योंकि हमारी रेंज हाई हो जाएगी। In the noise making environment one can cannot rest well. अगर लगातार नॉइज हो रहा है तो एक आदमी रेस्ट भी आराम से नहीं कर सकता। If it is a student for him or her it may spoil their life. यदि स्टूडेंट है तो उसके लिए उसके लिए तो पढ़ना बिल्कुल भी मुश्किल हो जाएगा और ये नॉइज पोल्यूशन उसके जीवन को स्पॉइल कर सकता है, बर्बाद कर सकता है। फॉर ए सिक पर्सन, यदि एक बीमार आदमी है, इट इज़ वेरी डेंजरस, उसके लिए भी और भी ज़्यादा डेंजरस है। If there is peace loving person, यदि एक पीस लविंग पर्सन रह रहा होता है, it is suffocation for him, उसके लिए तो ये नॉइज पोल्यूशन एक घुटन हो जाएगा। So while making a noise, N नहीं होगा ये होगा listen, a noise, we should always think about other, हमें दूसरे के बारे में भी सोचना चाहिए, हमें नॉइज हमेशा कम क्रिएट करना चाहिए, ऑथर कहना चाह रहा है। आगे हम बढ़ते हैं, how can you keep public place clean, हम पब्लिक प्लेसेस को क्लीन कैसे रख सकते हैं? तो जब गंदगी नहीं फेंकेंगे तो क्लीन रह जाएँगे। We can keep our public places clean by being civilized. यदि हम सिविलाइज्ड मैनर को फॉलो करते हैं तो हम उसको क्लीन रख सकते हैं। जैसे कि we should follow health hygienic rules wherever specially outside our house. हम, हमें हेल्थ हाइजीनिक रूल को फॉलो करना चाहिए और मोस्टली जब घर से बाहर होते हैं तो इसे ज़्यादा फॉलो करना चाहिए। We should never throw kitchen wastage outside in the street. Street में किचन के वेस्टेज को नहीं फेंकना चाहिए। We should keep our animals in our house. हमें एनिमल्स को घरों से बाहर नहीं निकालना चाहिए। जैसे कि ऑथर ने बताया था कि एनिमल्स को बाहर छोड़ देते हैं जिसे ट्रैफिक जैम होता है और भी डर्टीनेस स्ट्रीट फैलती है, काउडक वगैरह फैल जाता है। Offender should be dealt strictly with punitive measures. और जो भी इनका ऑफेंडर है, जो भी पब्लिक प्लेसेस को क्लीन रखने में हेल्प नहीं करता है, उसके अगेंस्ट में स्ट्रिक्ट पेनल्टी लगानी चाहिए। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि पब्लिक प्लेसेस को क्लीन रख सकते हैं। या अब fourth question, why has the movement on road become dangerous. Author इसके माध्यम से कहना चाहता है कि सड़क पर चलना, सड़क पर ड्राइविंग करना खतरनाक क्यों हो गया है, है ना। लेसन में पढ़ा था हमने क्यों हो गया है। The movement on road becomes very dangerous because road users ignores the basic norm of driving. जो रोड को यूज करने वाले लोग जो हैं वो बेसिक नॉर्म्स को फॉलो नहीं करते, उनको पता ही नहीं था कहाँ ड्राइव करना है, कहाँ कौन से लेन में चलना है, कहाँ टर्न लेना है, कब इंडिकेशन देना है, कब क्या करना है ना। They don't know, they just accelerate the गाड़ी।
They don't know when to turn, where to overtake and how. इस ये बेसिक चीज़ें हैं। एक ड्राइवर को पता होना चाहिए कि टर्न कब करना होता है, टर्न करने के लिए किस तरह का इंडिकेशन देना होता है, कौन सा इंडिकेटर ब्लिंक करवाना होता है, कैसे टर्न करना है, इसके बारे में जानकारी नहीं रखते। They only know how to accelerate the vehicle, वो सिर्फ इतना जानते हैं कि उसको भगाया कैसे जाता है। They violate traffic norms often, वो पूरा ट्रैफिक नॉर्म्स को वॉयलेट करते हैं। They don't keep their vehicles in proper lane, वो अपने व्हीकल्स को प्रॉपर लेन में भी नहीं रख पाते हैं, है ना। जब ऐसे होता है तो डेंजरस हुआ कि नहीं हुआ। सिविलाइज्ड मे बिकम प्रे, ये प्रे पी आर ई वाई, ये ध्यान रखना, प्रे का मतलब शिकार। A civilized may become prey of their ignorance, और इस तरीके से एक सिविलाइज्ड मैन जो बहुत ही सभ्य तरीके से हैं, सभी ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करते हुए ड्राइविंग कर रहा है, वो उनका शिकार बन सकता है, क्योंकि जो सामने वाला है वो बेसिक नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहा है, तो एक्सीडेंट कभी भी हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। According to according to the writer, how can we express our protest without causing any difficulty to others? Author इसके माध्यम से कहना चाहता है, जैसे ऑथर ने पढ़ाया था रेल रोको बंद अभियान, है ना, जो धरना प्रदर्शन था उसके बारे में कि हम शांतिपूर्ण प्रदर्शन कैसे कर सकते हैं, इसके माध्यम से ये कहना चाहता है। According to the author, we can express our protest without any difficulty to other by undertaking peaceful strike and following Japanese model of strike. Peaceful strike को हम कर सकते हैं, या जापान जापान के अंदर एक मॉडल दिया था स्ट्राइक का, उसको हम फॉलो कर सकते हैं। और we should devise a suitable device for expressing the protest, people protest, और या फिर हमें लोगों के लिए इस शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट को एक्सप्रेस करने का कोई तरीका खोजना चाहिए। इसके माध्यम से वो समझाना चाहता है। आगे हम बढ़ते हैं। Sixth question, which is the superior between muscles power and brain power and why? Muscle power और ब्रेन पावर के बीच में सुपीरियर कौन है और क्यों है, ये बताना है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट सबसे मोस्ट क्वेश्चन कंसीडर होगा, ये ध्यान रखना। Brain power is always said to be superior to the muscle power, but the muscle power is stronger than brain power. अब ये सुपीरियर है ब्रेन पावर, लेकिन मसल पावर स्ट्रोंगर है, मजबूत ज्यादा है। It is so because that there is no none to check and thwart the designs, क्योंकि ये मसल पावर स्ट्रोंग इसलिए क्योंकि कोई भी इनको जांचने पड़ताने वाला नहीं है, कोई इनको रोकने वाला नहीं है। Those with the brain power are generally civilized, और जो लोग ब्रेन पावर में सुपर होते हैं वो सिविलाइज्ड होते हैं, वो सभ्य तरीके से चलना पसंद करते हैं, वो गुंडागर्दी करना पसंद नहीं करते हैं। They respect other as they want to be respected, वो दूसरे लोगों को वैसे ही रेस्पेक्ट करते हैं जैसे वो खुद रेस्पेक्टेड होना चाहते हैं। So they are civilized. So जब सिविलाइज्ड और अनसिविलाइज्ड है तो अनसिविलाइज्ड क्या होते हैं, उनमें कोई नॉर्म्स नहीं होते, जो मर्जी वैसा कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं।
How do the worker of the shoe factory in Japan demonstrate the protest यहाँ जापान की एक शू फैक्ट्री में एक एक बार वर्कर्स ने हड़ताल की थी, उसका डिस्क्रिप्शन दिया है। तो क्या है? उन्होंने कैसे हड़ताल की थी वो यहाँ बताया गया है। In Japan the worker of the shoe factory once wanted the demand to be completed एक बार उन्होंने अपने डिमांड के लिए हड़ताल की। For that they went on strike by making only one leg shoes इसलिए उन्होंने क्या किया? सिर्फ़ एक पैर की शूज़ बनाने शुरू कर दिए। When the demand was accepted जब उनकी मांग को पूरा कर दिया गया they made the shoe of another leg also फिर उन्होंने दूसरी लेग का भी शूज़ बना दिया। This is the civilized way of demonstration ये एक डेमोन्स्ट्रेशन का अच्छा तरीका है, जो मैंने पहले बताया था कि जापानीज मॉडल जो है स्ट्राइक का वो यही है। It does not put anyone to inconvenience इससे किसी भी आदमी को असुविधाएँ नहीं होती है। I think आपको ये समझ में आया होगा। इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चन भी हैं जो एग्ज़ाम में आने की पूरी संभावना रखते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thanks for watching. Have a.